आपने चिराग सेकुलरिज्म का जिक्र किया और अनसेफ फील कर रहे थे, ऐसी बातें कही। 2002 में गुजरात में दंगे होते हैं, उन दंगों को लेकर देश के मौजूदा प्रधानमंत्री Narendra modi पर आरोप भी लगते हैं और Narendra modi के खेमे से सफाई भी आती है कि हमें कोर्ट से क्लीन चिट मिली और ऐसा हुआ वैसा हुआ।
जी। जी।
रामविलास जी ने इस मुद्दे पर एनडीए छोड़ी थी, ये एक बहुप्रचारित बात है। कई राजनीतिक पंडित ये भी कहते हैं कि वो तो एक बहाना था, वो काफ़ी दिनों से असहज महसूस कर रहे थे अपने मंत्रालय को लेकर, अपनी शक्तियों में कटौती को लेकर, या जो बिहार की पॉलिटिकल इक्वेशन थी उसको लेकर। और कई लोग कहते हैं, जो अब लगभग स्थायी सा हो चुका है जुमला, कि नहीं वो तो चतुर मौसम वैज्ञानिक हैं, वो भांप गए थे कि अब ये निज़ाम जाने वाला है, अब ये सरकार जाने वाली, इसलिए वो शिफ्ट हो गए।
उनको पता था कि <laughs> 2004 में।
और 2014 के पहले उन्होंने फिर भांप लिया, तो वही Narendra modi जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाकर वो हटे थे, उनको उन्होंने दोबारा से गठबंधन में शीर्ष नेता मान लिया।
हम्म।
How do you react to these political accusation?
So I start from the beginning.
जी
जब पिताजी ने रिज़ाइन किया, uh, मुझे नहीं पता आप इस बात पे यकीन मानेंगे नहीं मानेंगे, मुझे भी टीवी के माध्यम से ही पता चला। मैं उस वक्त अपने कमरे में, दोपहर की बात है, uh, मैं लेटा हुआ था और एकदम से uh, घर के एक दो सदस्य आए, स्टाफ के लोग थे, और उन्होंने कि अरे मंत्री जी ने रिज़ाइन कर दिया, रिज़ाइन कर दिया। तो उस वक्त जब टीवी चला के देखी, देखा तो मुझे भी उसी माध्यम से ही पता चला। तो ये एक ऐसी घटना, मतलब ये एक ऐसा कदम था उनके द्वारा उठाया गया जिसमें परिवार में बैठकर कोई बहुत चर्चा या विचार विमर्श हुआ हो, ऐसा नहीं हुआ था। कोई बहुत सोचा समझा हो, ऐसा भी नहीं था। मैं कई बार मैं बोलता हूँ कि उन्होंने अपने अनुभव के हिसाब से उन्होंने कई निर्णय लिए हैं, मज-, मजबूत कठोर निर्णय भी उन्होंने लिए हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने अनुभव के आधार पर। अ, उस वक्त जो प्रचलित हुआ था कि 2002 में जो दो गोधरा के जो कांड हुए थे, अ, उसको लेकर उन्होंने इस्तीफ़ा दिया है। अ, मैं इस बात को मैं मानता हूँ कि उस वक्त जिस तरीके से परिस्थितियाँ थी और जिस तरीके से, अ, तथ्य सामने आ रहे थे और जिस तरीके से इस बात का जिक्र हो रहा था कि उस वक्त गुजरात की मौजूदा सरकार और उस वक्त के मुख्यमंत्री, अ, भी उस घेरे में हैं आरोपों के, अ, ये कारण था जिसकी वजह से विचलित होकर, अ, पिताजी ने उस वक्त ये कदम उठाया और उस वक्त की एनडीए की सरकार, अटल जी की सरकार से उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। बट इसको इस, अ, दृष्टिकोण से देखना कि क्योंकि उनको पता था कि 2004 में निज़ाम बदलने वाले हैं, जैसा आपने बोला है सरकार बदलने वाली है, इसलिए उन्होंने कदम उठाया, मैं इस बात को मैं नहीं मानता। उस वक्त ज़रूर 2002 में परिस्थितियाँ, अ, कुछ ऐसी बन गई थीं, अ, जिसमें, अ, गुजरात के राइट्स भी एक, अ, बड़ा कारण थे, अ, मुझे लगता है जिसकी वजह से उन्होंने कदम उठाया।
चिराग, 2004, 2009 के लोकसभा चुनाव या 2005 और 9 के विधानसभा चुनाव के आप रामविलास जी के भाषण उठा के देखें तो वो अपने इस्तीफे को एक बैज ऑफ ऑनर की तरह पेश करते हैं।
एक कॉन्स्टिट्यूंसी को एड्रेस करते हुए।
नहीं, and he has never shied away from that, he has never shied away from that. आज भी अगर आप उनसे बात करें, देखिए हकीकत ये है
तो फिर वो लोग कहते हैं जो ये पॉलिटिकल यू टर्न वर्ड यूज करते हैं लोग, तो उस पर आपको क्या लगता है कि how do you justify that?
भाई, न्यायालय से बड़ा तो कोई नहीं ना। अगर आप देश में अगर आप कानून का ही सम्मान नहीं करेंगे तो फिर आप व्यक्तिगत धारणा है तो फिर आप सबके लिए मान के चलिए, फिर आपको अदालत की क्या ज़रूरत है, फिर आपको न्याय की अपेक्षा न्यायालय से रखने की क्या ज़रूरत है। जब एक व्यक्ति को अगर उनको न्यायालय से ही अगर उनको क्लीन चिट मिल गई है, एसआईटी ही अगर आपको क्लीन चिट दे देता है, तो उसके बाद आप क्यों उस पर प्रश्न उठाएंगे?
बरी किया गया, क्लीन चिट हुई है।
अगर आप उस पर प्रश्न उठा रहे हैं तो आप भारत के मूल ढांचे के ऊपर आप प्रश्न उठा रहे हैं, फिर तो कल को न्यायालय की किसी भी वर्डिक्ट पर कोई मानेगा ही नहीं। किसी की हत्या हुई, लूट, डकैती, कुछ भी हुआ तो लोग मानेंगे ही नहीं। लोग तो अपनी परसेप्शन को लेके चलेंगे कि नहीं मैं मानता हूँ इसने किया इसीलिए भले न्यायालय कुछ बोले, तो ये भी गलत है। और उस वक्त 2014 की भी अगर आप बात करें, उस वक्त मैंने तमाम अपने इंटरव्यूज़ में भी इस बात को मैंने बहुत क्लियरली बोला कि ये 2014 में उस वक्त चर्चा का विषय ही नहीं था, क्योंकि उससे बहुत पहले उनको क्लीन चिट मिल गई थी। तो उस वक्त उनका नेतृत्व या उनका उस वक्त जब वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार थे तो उसके लिए हम लोगों के दिमाग में कोई चिंता हो, ये एज अ ऑपोजिशन भी उस वक्त नहीं थी। उस वक्त भी हम लोग ये नहीं कि अगर हम लोग यूपीए के साथ रहते और हम लोग चुनाव में इस चीज़ को लेकर जाते कि नहीं उस वक्त दंगे हुए थे और ये हुआ था वो हुआ था, नहीं, क्योंकि वो बात कब की ख़त्म हो गई है। और हकीकत है, मैं इस बात को मैं मानता हूँ, मुझे खुशी है कि पिताजी भी उस सोच के हैं कि आप अपने आप को एक दौर में बांध के नहीं रख सकते। आप 2002 से बात करें, 2014 मतलब 12 साल, 12 साल में एक युग बदल जाता है, और आप अपने आप को अभी तक उस एरा में ही बांध के रखेंगे तो आप विकास ही नहीं कर पाएंगे, आप आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे।
पुरानी चीज़ों का बार बार रेफरेंस लाएं।